ऑपरेशन के फर्स्ट वीक तक 30 डिग्री पैर बेंड करना पड़ता है, सेकंड वीक में 40, ऐसे ऐसे धीरे धीरे करते हुए ढाई महीने में लगभग कंप्लीट बेंडिंग लानी होती है और संभल संभल के चलना पड़ता है। इसी दौरान अगर कोई पेशेंट फिसल जाए, एकदम से पैर बैंड हो जाए या फिर झटका लग जाए, तो इसमें जो लिगामेंट है वो स्क्रू की की तरफ से खींच जाता है और वो लंबा हो जाता है। ACL सर्जरी के बाद लिगामेंट क्यों लूज हो जाता है अक्सर? दोस्तों, मेरे पास बहुत सारी एमआरआईज आती है ACL सर्जरी के बाद की, बहुत सारी क्वेरीज आती है आप लोगों की कि सर मेरी ACL सर्जरी को दो साल हो गए, तीन साल हो गए, किसी को आठ महीने हुए और मुझे वही सिम्टम्स आ रहे हैं जो कि सर्जरी से पहले आ रहे थे, मेरा लिगामेंट लूज हो चुका है या फिर रीटियर हो चुका है। तो आखिर ACL सर्जरी करवाने के बाद क्यों बहुत सारे लोगों में रीटियर या फिर ACL लिगामेंट का लूज होना ये आता है और उनके जो सिम्टम्स हैं जो पहले आ रहे थे वो वापस आने लगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, जब दूरबीन से ACL सर्जरी होती है तो आपका जो नया ACL है वो आप ही की मांसपेशी के टुकड़े हैमस्ट्रिंग टेंडन से बनाया जाता है। अगर ये सर्जरी कन्वेंशनल मेथड से हुई है जिसमें स्क्रूज का यूज़ हुआ है, तो उस नए लिगामेंट को जो कि टेंडन से बना है उसको ऊपर वाली हड्डी फीमर में एक एंडो बटन या फ्लेक्सिबल लूप या टाइट्रो पार्टी इस तरह के डिवाइस जो कि एक छोटा बटन होता है उसके साथ फिक्स किया जाता है और नीचे टीबिया में उसको स्क्रू के साथ फिक्स किया जाता है। अब वो स्क्रू बायो स्क्रू भी हो सकता है, बायो कंपोजिट भी हो सकता है, पीक भी हो सकता है और टाइटेनियम का भी हो सकता है। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि जो ह्यूमन बॉडी होती है उसके अंदर जो टिश्यूज होते हैं वो स्ट्रेचेबल होते हैं। सर्जरी के दौरान सर्जन बहुत प्रिकॉशन से सर्जरी करते हैं और जो लिगामेंट बनाया है हैमस्ट्रिंग टेंडन से उसको उस हैमस्ट्रिंग टेंडन को प्री स्ट्रेच करते हैं सर्जरी के दौरान, मतलब उसको पूरा स्ट्रेच कर लेते हैं ताकि वो फ्यूचर में स्ट्रेच ना हो जब आपका ऑपरेशन के बाद जब आप रिहेबिलिटेशन करें। उसके बाद भी क्योंकि वो एक ह्यूमन टिश्यू है उसमें स्ट्रेच होने की कैपेबिलिटी होती है। तो सर्जरी अच्छी हुई, सब कुछ अच्छा था, पर फिर भी आपका जो लिगामेंट है जो नी के अंदर तीन सेंटीमीटर का होना चाहिए वो अब दो या चार या पाँच महीने के बाद तीन पॉइंट पाँच या चार सेंटीमीटर का हो गया है, क्योंकि जो ह्यूमन टिश्यू है वो स्ट्रेच हो गया है। इसके कारण आपको दोबारा लचक महसूस। कई बार इसका दूसरा कारण ये होता है कि कन्वेंशनल मेथड में बहुत संभल के चलना पड़ता है क्योंकि उसमें नए लिगामेंट पे सपोर्ट नहीं होता। इसके अंदर ऑपरेशन के फर्स्ट वीक तक थर्टी डिग्री पैर बेंड करना पड़ता है, सेकंड वीक में फोर्टी, ऐसे ऐसे धीरे धीरे करते हुए ढाई महीने में लगभग कंप्लीट बेंडिंग लानी होती है और संभल संभल के चलना पड़ता है। इसी दौरान अगर कोई पेशेंट फिसल जाए, एकदम से पैर बैंड हो जाए या फिर झटका लग जाए, तो इसमें जो लिगामेंट है वो स्क्रू की की तरफ से खींच जाता है और वो लंबा हो जाता है। सो ये दो तीन रीजंस है जिसकी वजह से कन्वेंशनल मेथड में ऑपरेशन के बाद रिहेबिलिटेशन के दौरान आपका लिगामेंट लंबा हो जाता है और आपको वापस लचक आने लगती है और एक तरह से वो ऑपरेशन फेल हो जाता है। इन्हीं सब चीज़ों को रोकने के लिए दोस्तों fibre tape internal brace surgery की जाती है। अगर आपकी फाइबर टेप इंटरनल ब्रेस से सर्जरी हुई है, इसमें स्क्रू की जगह ऑटोमेटिक बटन्स लगते हैं, तो जो आपका जो हैमस्ट्रिंग टेंडन से हमने ligament बनाया है उसको ऊपर वाली हड्डी फीमर और नीचे वाली हड्डी टीबिया दोनों को एक ऑटोमेटिक बटन से रोका जाता है और button to button fibre tape लगता है जिसका फिक्सेशन अलग होता है ligament से। ये फाइबर टेप आपके बटन टू बटन की डिस्टेंस मेंटेन करता है। इसके कारण आपका ligament ऑपरेशन के बाद ना लंबा हो सकता है, न खिंच सकता है, न फट सकता है और टूट भी नहीं सकता। तो कल को अगर आप ऑपरेशन के बाद घिर जाएं, फिसल जाएं, तो भी फाइबर टेप आपके ligament को टूटने से बचा लेगा, लंबे होने से बचा लेगा। वो एक सीट बेल्ट की तरह काम करेगा। सरल शब्दों में बताऊं तो फाइबर टेप आपके नए ACL के ऊपर सीट बेल्ट या एक इंश्योरेंस की तरह काम करता है और इंश्योर करता है कि आपको 100% सक्सेस रेट मिले। अगर दोस्तों आपके MRI में ACL TEAR लिखा हुआ है तो ज़रूर आप हमें अपनी MRI मैसेज कीजिए और हम बताएंगे कि बेस्ट सर्जरी क्या रहेगी। मैंने अपने वीडियो के नीचे मेरे पुराने बहुत सारे वीडियोस का लिंक दिया है, तो अगर आपको ACL surgery कैसे होती है, क्या होता है ACL, क्या है फाइबर टेप इंटरनल सर्जरी, इस तरह की कोई भी जानकारी चाहिए तो वीडियो के नीचे लिंक्स पे आप क्लिक कर सकते हैं और आप हमारे बाकी वीडियोस देख सकते हैं।